दौलत और शोहरत पाने के लिए क्या चाहिए होता है? आपके पास क्या इस बात का जवाब है? अगर आप कहेंगे कि पढ़ाई लिखाई से ये संभव है तो जनाब आपको बता दें कि कई एक्ट्रेस ऐसे भी है जिनकी पढ़ाई से एक्टिंग फिल्ड का दूर दूर तक क कोई वास्ता नहीं है और तो और कुछ ऐसे एक्ट्रेस भी हैं जिन्होंने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है पर इसके बावजियूत इन्होंने करोडों रूपए कमाए हैं और करोडों के दिल जीते हैं आज हम आपको ऐसी ही कुछ एक्ट्रेस की एजुकेशन के बारे में बताएंगे कुछ एक्ट्रेस ने इतनी पढ़ाई की है कि आप भी जानकर चौक जाएंगे आपको लगेगा कि यदि यह सुन्दरी एक्ट्रेस ना होती तो निश्चंत रूप से इंजिनियर या अर्थ शास्त्री ही होती हाला कि कुछ एक्ट्रेस ऐसे भी हैं जिन्होंने स्कूलिंग तक पूरी नहीं की तो चलिए देर किस बात की आहां ये जानते हैं पूरा मामला अमीशा पटेल बेहत पढ़ी लिखी अभीनेतरी है उन्होंने युएस से एकोनॉमिक्स की डिगरी ली है इतना ही नहीं अमीशा ने विदेश से बायो जेनिटिक एंजिनियरिं की पढ़ाई भी की है अभिनेता और पॉलिटीशिन सत्रोगन सिन्हा की बेटी और एक्ट्रिस सोनाक्षी सिन्हा की स्कूलिंग मुंबई में हुई है सोनाक्षी फैशन डिजाइन से ग्रैजुएट है सोहा अली खान ने लंडन स्कूल ऑफ एकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइन्स से इंटर्नाशनल रिलेशन में मास्टर दिग्री ली है पreeti जिन्ता ने इंग्लिष ओनर्स में बैचलर दिग्री ली है पोस्ट क्रेजुएशन में उन्होंने क्रिमिनल सेकलाजी भी किया है एजुकेशन में पृति की रैंकिंग हमेशा बढ़िया रही है और न परिनिती चोपड़ा ने तो तीन बार ओनर्स की डिग्री ली है। वो बिजनेस, एकनॉमिक्स, फाइनसिंग में पढ़ाई कर चुकी है। आपको बता दें कि परिनिती ने यूके के मैंचिस्टर बिजनेस स्कूल से पढ़ाई की है। विद्यावालन ने मुंबई उनिवसि उत ने तो चंडीगर के DV स्कूल से पढ़ाई की है। वो मेडिकल फिल्ड में जाना चाहती थी। मगर बात कुछ और ही बन गई। आलिया भट ने सिर्फ स्कूल की पढ़ाई की है। इसके बाद वो फिल्म की दुनिसा में आ गई।। आलिया ने जमना बाई नर्सी स्कू ने एक्टिंग के लिए सिक्स्थ क्लास में ही स्कूल छोड़ दिया चूंकि कट्रिना को एक देश से दूसरे देश जाना पड़ता था ऐसे में उन्हें विधीवत सिक्षा तो मिल ही नहीं पाई मगर हां विकीपीटिया के मुताबिक उन्होंने घर पर रहते हुए ही सिक्ष करने लगी थी